नमस्कार साथियों। तो बच्चों टॉप हंड्रेड एमसीक्यू <coughs> जो एक सीरीज चल रही है हमारी अगस्त 2021 के, जो बाद में जुड़े हैं उन्हें बता दूं मैं, जनवरी 2021 से ये सीरीज हमने चलानी शुरू की थी, जनवरी 2021 से लेके और आज अब ये अगस्त तक पहुंच गई है, ठीक है, अगस्त 2021 तक, ठीक है। तो चार महीने के और हैं, उनकी वैसे मैंने मैराथन करा रखी है, तो अभी के लिए आप देख सकते हो। वैसे मेरी ये कोशिश रहेगी कि जल्दी से जल्दी वो करा दूं बच्चों। लानी तो एक मैराथन भी थी <laughs> लेकिन अभी स्वास्थ्य अलाउ ही नहीं कर रहा बिल्कुल। मुझे पता है वो खड़े होकर ली नहीं जाएगी, तो जो चीज़ बीच में छोड़नी पड़े उसका फ़ायदा नहीं है। इसे जल्दी से जल्दी ऐसे मंथली में ही मैं करा देता हूँ <coughs> और आपके लेखपाल से पहले फिर वो मैराथन ले आएंगे, ठीक है, आपके लेखपाल से पहले और सीएचएसएल से पहले ये टॉप हंड्रेड वाली सारी सीरीज खत्म ही हो जाएंगी। और टॉप हंड्रेड बनते भी नहीं है, पचास साठ ही क्वेश्चन बनते हैं कुल मिला के। आज भी साठ से कम कम ही क्वेश्चन है, कितने, साठ से लेके कम ही क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। तो शुरू कर देते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट किए। भारत और किस देश के बीच, ध्यान रखना है ये 2021 अगस्त की है, तो वहां के कुछ सवाल होंगे, अगर हाल ही में वर्ड यूज किया जाता है तो वो उसी के लिए है, ठीक है। चलो, हाल ही में भारत और किस देश के बीच बारहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 21 का आयोजन बच्चों, इंद्र 21 किस किस के बीच में होता है, कहां हुआ, वोल्गोग्राद में। और जब वोल्गोग्राद नाम की जगह आ जाएगी नहीं तो आप समझ जाओगे खुद ही, है ना। तो इंद्र सबसे बड़ी बात है, हुआ किस किस के बीच में, इंद्र हुआ भारत और रूस के बीच में। किस किस के बच्चों, रूस और भारत के बीच में होता है इंद्र बच्चों, ठीक है। चलो, रूस और भारत के बीच में टू प्लस टू वार्ता भी शुरू हो गई है। क्या हो गई है, टू प्लस टू वार्ता। आपको पता ही है ना, दो दो मंत्री भाग लेते हैं, विदेश मंत्री रक्षा मंत्री, इस देश के विदेश मंत्री रक्षा मंत्री, उस देश के विदेश मंत्री रक्षा मंत्री, तो होती है टू प्लस टू वार्ता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांव के बच्चों को प्ले स्कूल की सुविधा देने के लिए किस प्रोग्राम का शुभारंभ किया? पिछले साल एक प्रोग्राम शुरू किया गया कि भाई गांव के जो स्कूल है उनको भी प्ले स्कूल में एडमिशन का मौका मिलना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो विद्या प्रवेश प्रोग्राम, यानी विद्या में प्रवेश करने का टाइम आ गया है बच्चों, है ना, खेल खेल में ही सही पर विद्या में प्रवेश करने का प्रोग्राम आ गया है, ठीक है। तो ये जो है विद्या प्रवेश प्रोग्राम शुरू किया गया। विद्या प्रवेश प्रोग्राम का संबंध क्या है, गांव के बच्चों को प्ले स्कूल की सुविधा देने के से संबंध है इसका। किसके, किससे संबंध है, गांव के गांव के बच्चों को प्ले स्कूल की सुविधा देने से इसका संबंध है बच्चों, ठीक है। मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? मानव तस्करी जो लोगों की खरीद फरोख्त होती है उसके खिलाफ वर्ल्ड डे जो है कब मनाया जाता है बच्चों? 30 जुलाई को मनाया जाता है। कब? 30 जुलाई के लिए मनाया जाता है, 30 जुलाई को। और मानव तस्करी के खिलाफ, क्योंकि ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है बहुत ही ज्यादा मतलब चलन में है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे, मान लो किसी बच्चे को किडनैप कर लिया, कोई उससे क्या करता है, कोई उससे भीख मंगवाता है, कोई कुछ करता है, कोई कहीं पे मतलब किसी के अंग बेच दिए जाते हैं। तो मानव की जो तस्करी है वो ना हो, वो खत्म हो जाए, उसके लिए दिवस 30 जुलाई को मनाया जाता है। किस देश के राष्ट्रीय कला संग्रहालय में रखी भारत की तस्करी की हुई चौदह मूल्यवान कलाकृतियों को वापस लौटाने पर सहमति बनी? पिछले साल भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक सहमति बनी बच्चों। क्या सहमति बनी कि वहां पे जो उनके संग्रहालय में मूर्तियां रखी हुई थी, कितनी कितनी बच्चों कलाकृति रखी हुई थी? चौदह, कि हम उन्हें वापस लौटा देंगे, ठीक है। वो भारत की थी, तस्करी करके वो इधर उधर पहुंचाई गई और वो पहुंच गई ऑस्ट्रेलिया में बच्चों, ठीक है। चलो तो हो गई ऑस्ट्रेलिया में जो है ये सहमति बनी बच्चों। अंतर्राष्ट्रीय बाघ मानक कार्यकारी समिति, जो बाघ मतलब जो ये देखती है कि कौन सा टाइगर रिजर्व इंटरनेशनल लेवल का टाइगर रिजर्व है, ये जो अंतर्राष्ट्रीय बाघ मानक यानी कि international tiger standards executive committee जो है, उसने क्या कहा बच्चों? उसने कहा कि भारत के इतने भारत के इतने जो टाइगर रिजर्व हैं वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पर भी खरे उतरते हैं, इंटरनेशनल लेवल के स्टैंडर्ड्स पे भी खरे उतरते हैं। कितनों को बताया बच्चों? चौदह टाइगर रिजर्व को। कितने को? चौदह टाइगर रिजर्व को भारत के को बताया था जो अंतरराष्ट्रीय लेवल पे भी खरे उतरते हैं। Will Eisner comic industry award पहली बार मिला था पिछले बार आनंद राधाकृष्णन को, ठीक है। Will Eisner comic industry award बच्चों, विश्व स्तनपान सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? एक से सात अगस्त। विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त। बीआरओ द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सड़क कहां बनाई गई? लद्दाख में बच्चों, ठीक है। हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? छह अगस्त को। हिरोशिमा पर पहली बार बम गिराया गया था। हिरोशिमा कौन से कंट्री का शहर है? जापान का है बच्चों, ठीक है। कौन सा बम गिराया गया था पहली बार? एटॉमिक यानी परमाणु बम का जो प्रयोग दुनिया में पहली बार हुआ वो हिरोशिमा पे मनाया गया, हिरोशिमा पे बच्चों डाला गया था परमाणु बम। और उसकी याद में हिरोशिमा दिवस, यानी ये बताने के लिए कि कितनी भयावह स्थिति होती है जब पर्या जब जो परमाणु बम का प्रयोग किया जाता है बच्चों, ठीक है। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस सात अगस्त को, ठीक है। तो Will Eisner comic industry award Radhakrishnan को, विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त, बीआरओ द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सड़क लद्दाख में, हिरोशिमा दिवस छह अगस्त को, और बच्चों राष्ट्रीय हथकरघा दिवस सात अगस्त को मनाया जाता है। किस महीने के लिए भारत ने पहली बार संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है, जिसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, कितने बच्चों? पंद्रह मेंबर होते हैं, जिसमें से पांच तो होते हैं परमानेंट, है ना, और बच्चों दस होते हैं नॉन परमानेंट, ठीक है। आपको पता है भारत पिछले बार यानी 2021 में जनवरी में क्या बना था? आठवीं बार सुरक्षा परिषद का सदस्य बना था। आठवीं बार भारत को सुरक्षा परिषद का सदस्य बनाया गया था जनवरी में, ठीक है। कब बनाया गया था? जनवरी में आठवीं बार सुरक्षा परिषद का सदस्य बनाया गया था। और भारत ने पहली बार इसकी अध्यक्षता की। भारत ने पहली बार पूरे इतिहास में संयुक्त राष्ट्र में पहली बार अगस्त महीने के लिए, कब के लिए? अगस्त महीने में अध्यक्षता की थी। अब भारत का कार्यकाल कब तक चलेगा? पिछले बार साल जनवरी से दिसंबर 22 तक चलेगा बच्चों, है ना, दिसंबर 2022 तक चलेगा। चलेगा या नहीं चलेगा? दिसंबर 2022 तक ये कार्यकाल चलने वाला है बच्चों, ठीक है। अब भारत अंत में यानी लास्ट वाले महीने में फिर से अध्यक्षता करेगा। क्या करेगा? फिर से वो सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता बच्चों करने वाला है, ठीक है, ध्यान रहेगा। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, नौसेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो पिछले साल से अब तक यही है, पिछले साल से एस एन घोरमड़े जो है नौसेना के उप प्रमुख हैं। अगर बच्चों बी एस राजू बात करें हम, बी एस राजू कौन है? वो थल सेना के उप प्रमुख हैं बच्चों। अगर हम बात करें तो संदीप सिंह किसके हैं? वायुसेना के, ठीक है। संदीप सिंह किसके हैं बच्चों? वायुसेना के उप प्रमुख हैं, ठीक है। तो एस एन घोरमड़े बने हैं कौन बच्चों? पिछले साल से अब तक के लिए। लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार उनके किसके लिए बच्चों? योगदान के लिए, जो उन्होंने भारत को योगदान दिया है वैक्सीन बनाकर कोरोना से लड़ाई में जो योगदान दिया है उसके लिए लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया किसको? साइरस पूनावाला को। कौन सी कंपनी है इनकी? कोविशील्ड बच्चों, ठीक है, कोविशील्ड बनाई है इन्होंने, है ना, कोविशील्ड बनाई है, इनकी कंपनी का नाम है serum institute of India, Pune में ये स्थित है। कहां पे बच्चों? पुणे में स्थित है, ठीक है, साइरस पूनावाला। इस कंपनी के सीईओ कौन है? इनके बेटे अदार पूनावाला हैं और इन्हें इस बार 2022 में पद्म भूषण भी मिला है। क्या मिला है बच्चों? पद्म भूषण का पुरस्कार भी इनको दिया गया है उसी वजह से, है ना, वैक्सीन निर्माण में इनके योगदान को देखते हुए बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल हमारा रहेगा, किसने टोक्यो ओलंपिक खेलों की टेनिस स्पर्धा का पुरुष एकल का खिताब जीता? जैसे चार ग्रैंड स्लैम कितने महत्वपूर्ण हैं, चार ग्रैंड स्लैम जैसे महत्वपूर्ण है बच्चों, उसी तरीके से जैसे चार ग्रैंड स्लैम महत्वपूर्ण है, उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है टोक्यो ओलंपिक में, यानी ओलंपिक में <coughs> स्वर्ण पदक जीतना। तो स्वर्ण पदक किसने जीता था बच्चों? जल्दी बताओ किसने जीता था टेनिस का स्वर्ण पदक, किसने जीता था? किसने जीता था टेनिस का स्वर्ण पदक, जल्दी से बताओ। ए अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने। किसने बच्चों? अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने, है ना, नोवाक जोकोविच मत कर देना, अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने जीता था टेनिस का पुरुषों का स्वर्ण पदक बच्चों, ठीक है। और महिला का किसने जीता था बच्चों? महिलाओं का जीता था बेलिंडा बेंचिच ने। किसने? बेलिंडा बेंचिच जो है स्विट्जरलैंड की, ठीक है, बेलिंडा बेंचिच जो है स्विट्जरलैंड की, इन्होंने जीता था। Will Eisner comic industry award Anand Radhakrishnan को दिया गया। विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त। बीआरओ द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सड़क लद्दाख। हिरोशिमा दिवस छह अगस्त। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस सात अगस्त बच्चों। भाला फेंक दिवस सात अगस्त को आपको पता ही है, नीरज चोपड़ा ने जीता था। क्या क्या जीता था बच्चों? स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल कहां पे हुए पिछले साल? ये हुए बच्चों रूस में। सेना खेल मिलिट्री गेम्स हुए पिछले साल रूस में। देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद, यानी राष्ट्रीय समुद्री विरासत, जो हमारी समुद्री विरासत है, हमारे पुराने टाइम से ही एक बंदरगाह चला आ रहा था लोथल में, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम से हमारा पुराना बंदरगाह कहां चला रहा था बच्चों? लोथल में चला रहा था। तो देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद कहां? लोथल, गुजरात में बच्चों, ठीक है। सैटेलाइट फोन का उपयोग करने वाला देश का पहला नेशनल पार्क, जहां पे सैटेलाइट फोन, क्योंकि नॉर्मल जो फोन है उसमें नेटवर्क आते नहीं है कई बार, ठीक है बच्चों, जब नेटवर्क आते ही नहीं है तो कोई भी लीगल गतिविधि भी होगी तो कैसे किसी को क्या करोगे, सूचित करोगे, कैसे सूचना दोगे? तो सैटेलाइट फोन का उपयोग करने वाला कौन सा है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है। देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद लोथल गुजरात में। अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल पिछले साल कहां हुए? रूस में हुए। और बच्चों भाला फेंक दिवस सात अगस्त को मनाया जाता है। हाल ही में मादक पदार्थ नियंत्रण ब्यूरो एनसीबी यानी narcotics control bureau, narcotics control bureau के बच्चों प्रमुख कौन बने हैं? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के प्रमुख हाल ही में कौन बने हैं, जल्दी बताओ। राकेश अस्थाना तो दिल्ली पुलिस के कमिश्नर हैं बच्चों, यह है ना, कौन है? राकेश अस्थाना। श्री एन वी रमन कौन है? हमारे चीफ जस्टिस हैं, ये सत्यनारायण प्रधान बने हैं। नेशनल बच्चों ये क्या है? Narcotics control bureau, narcotics control bureau के कौन बने हैं? एस एन प्रधान यानी कि सत्यनारायण प्रधान इसके प्रमुख बने हैं। 1965 के बाद पहली बार पुनर्जीवित हल्दीबाड़ी, हल्दीबाड़ी कहां पे है बच्चों? हल्दीबाड़ी कहां पर है? पश्चिम बंगाल में, चिलाहटी रेल मार्ग पर। हल्दीबाड़ी से लेकर चिलाहटी तक जो रेल जाएगी उस रेल मार्ग पर भारत और किस देश के बीच नियमित रेलगाड़ी यानी मालगाड़ी सेवा शुरू हुई है? पहली बार इस रूट पे मालगाड़ी चलाई गई 1965 के बाद। 1965 के बाद पहली बार इस रूट पर क्या चलाई गई बच्चों? मालगाड़ी चलाई गई है। कौन कौन से देश के बीच में? तो ये जो चिलाहटी है ये कहां पे है? बांग्लादेश में। कहां बच्चों? चिलाहटी है बांग्लादेश में, ठीक है। हल्दीबाड़ी कहां पर है? पश्चिम बंगाल भारत में। किस देश की Elaine Thompson Herah, Elaine Thompson Herah ने टोक्यो ओलंपिक में महिलाओं की 100 मीटर की स्पर्धा में 10.61 सेकंड में स्वर्ण पदक जीता। यानी ये 10.61 सेकंड में इन्होंने 100 मीटर की दौड़ पूरी की और स्वर्ण पदक जीता एलन थॉमसन हेरा। इसी की वजह से इनको लॉरियस 2022 का 22 का लॉरियस अवार्ड भी मिला है बच्चों। क्या मिला है? लॉरियस अवार्ड 2022 में जो दिया गया है वो कब के प्रदर्शन के लिए है? 2021 के प्रदर्शन के लिए। जो उन्होंने 2021 में प्रदर्शन किया उसी के लिए तो दिया जाता है बच्चों। तो ये कहां की है? एलन थॉमसन हेरा को लॉरियस 2022 का sports women of the year का अवार्ड मिला है बच्चों, और ये जमैका की है। कहां की है? जमैका की, ठीक है। तो बेलिंडा बेंचिच को टेनिस का मिला था। बेलिंडा बेंचिच को क्या मिला था? ओलंपिक में टेनिस का स्वर्ण, और अलेक्जेंडर ज्वेरेव को पुरुषों का टेनिस का स्वर्ण, है ना। बेलिंडा बेंचिच को किसका मिला था बच्चों? महिलाओं का कैटेगरी का, और बच्चों जो पुरुषों में मिला था अलेक्जेंडर ज्वेरेव को, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार मुस्लिम महिला अधिकार दिवस किस तारीख को मनाया गया? उस तारीख को जिस तारीख को बच्चों ट्रिपल तलाक जो है, जो ट्रिपल तलाक बिल है बच्चों, वो जिस तारीख को क्या किया गया था, जो जो ट्रिपल तलाक के खिलाफ जो इंस्टेंट तलाक दिया जाता है उसके खिलाफ जो बिल आया था जिस तारीख को, उसी दिन मुस्लिम महिला अधिकार दिवस, ठीक है, मनाया गया और वो दिवस है एक अगस्त। क्या है वो? एक अगस्त है बच्चों, पहली बार ही ये दिवस मनाया गया था बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए ओलंपिक में दो व्यक्तिगत पदक जीतने वाली, दो इंडिविजुअल, दो पर्सनल लेवल पे पदक जीते भारत के लिए बच्चों ओलंपिक में, वो कौन है? जल्दी बताओ वो कौन है? वो है बच्चों पीवी सिंधु, ठीक है। 2016 में जीता था रजत पदक, 2016 में रजत पदक, और 2020 यानी 20 वाले जो ओलंपिक है, 20 वाले ही बोले जाएंगे, आयोजन बेशक 21 में हुआ हो, ठीक है, उसमें जीता था कांस्य पदक बच्चों, ठीक है। चलो भाला फेंक दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल का आयोजन रूस में हुआ पिछले साल बच्चों। देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद लोथल में है। सैटेलाइट फोन का यूज करने वाला देश का पहला नेशनल पार्क कौन सा है? काजीरंगा नेशनल पार्क है बच्चों, ठीक है। विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। शांति काल का जो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार मिला है वो हो, होता कौन सा है? अशोक चक्र। किसे मिला? जो मरणोपरांत बाबू राम जी थे। कौन थे ये? जम्मू कश्मीर में जे एंड के पुलिस में एएसआई थे। क्या थे बच्चों? एएसआई। तो अशोक चक्र मिला है श्री बाबू राम जी को, ठीक है, मरणोपरांत मिला है। नवरोज उत्सव किसका है? नवरोज नई साल होती है बच्चों, किसकी? पारसियों की। नवरोज का संबंध किससे है? पारसियों से है। और कोंकण किसके बीच में होता है? भारत और ब्रिटेन के बीच में, नेवी के बीच में, भारत और ब्रिटेन की नेवी के बीच में। और मैंने बताया था इंद्र किस किस के बीच होता है? भारत और रूस के बीच में। इंद्र अभ्यास भारत और रूस के बीच में, कोंकण भारत और <laughs> ब्रिटेन के बीच में। इंद्र भारत और रूस के बीच में, कोंकण भारत और ब्रिटेन के बीच में। नवरोज का संबंध पारसियों से है। शांति काल का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार अशोक चक्र है, किसको दिया गया है? श्री बाबू राम जी को दिया गया है। विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। हथकरघा दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है। हिरोशिमा बच्चों दिवस जो है 6 अगस्त को मनाया जाता है और 7 अगस्त को ही भाला फेंक दिवस भी मनाया जाता है। भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद जर्मनी को हराकर, ध्यान रखना है जो हमारा कांस्य पदक का मैच हुआ था उसमें हमने जर्मनी को हराया था, तो टो, ओ, टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीत लिया भारत ने? जल्दी से कमेंट करके बताओ, मैं वेट कर रहा हूं बच्चों। जिन बच्चों को क्लास पसंद आ रही हो बच्चों, दूसरे बच्चों के साथ भी जरूर शेयर कर दें, है ना, जरूर शेयर कर दें दूसरे बच्चों के साथ भी। चलो बहुत बढ़िया, कांस्य पदक जीता हमने ना, ब्रॉन्ज मेडल जीता, बहुत बढ़िया। हमने कौन सा पदक जीता है बच्चों? ब्रॉन्ज मेडल जीता है, जर्मनी को हराया है ना, इकतालीस साल बाद। इकतालीस साल बाद जब बहुत दिनों बाद कोई काम होता है ना तो कितनी खुशी होती है, ये आपको भारतीय हॉकी टीम को देख के पता चल जाएगा, ठीक है, भारतीय हॉकी टीम को देख के पता चल जाएगा। और ये देखो बच्चों, ये देखो श्रीजेश को, है ना, ये वही श्रीजेश श्रीजेश हैं जो केरल टूरिज्म जो है उसके क्या है बच्चों, उसके जो केरल में एडवेंचर टूरिज्म है, एडवेंचर के लिए जो लोग जाते हैं टूरिज्म के लिए बच्चों, वो जो है उसके ब्रांड एम्बेसडर हैं ये।
World Games athlete of the year, ये अवार्ड इनको मिला है, World Games athlete of the year. और रानी रामपाल के बाद दूसरे भारतीय हैं जिन्हें ये पुरस्कार बच्चों दिया गया है, ठीक है। तो पी आर श्रीजेश। हाल ही में भारत के लिए किस महिला मुक्केबाज ने अपने पहले ही ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया बच्चों? ये जीत लिया है लवलीना बोरगोहेन ने। इनसे पहले केवल दो ही मुक्केबाज पदक जीते हैं। कौन कौन से? एक तो बच्चों कौन? विजेंदर सिंह। पहले मुक्केबाज कौन थे जिन्होंने ओलंपिक में पदक जीता? तो वो थे विजेंदर सिंह बच्चों, ठीक है। पहले मुक्केबाज थे विजेंदर सिंह जिन्होंने ओलंपिक में पदक जीता। अगर पहली महिला मुक्केबाज तो वो है मैरी कॉम, ठीक है। पहली महिला मुक्केबाज तो है मैरी कॉम। ओवरऑल पहले कौन थे? विजेंदर सिंह। और तीसरे नंबर पे लवलीना बोरगोहेन, ठीक है। इन तीनों ही लोगों ने जीता है क्या? तीनों ही लोगों ने कांस्य पदक जीता है कहां पे? ओलंपिक्स में बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने उत्तराखंड के लिए भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप, यानी भूकंप से पहले, यानी कि अर्थ के अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग, एक मोबाइल ऐप है अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग, अर्थक्वेक आने से पहले ही क्या करेगा? वार्न कर देगा बच्चों, ठीक है। तो ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है क्या आईआईटी रुड़की ने किया है? आईआईटी रुड़की ने किया है। किसके लिए? उत्तराखंड राज्य के लिए बच्चों, ठीक है, उत्तराखंड राज्य के लिए किया है आईआईटी रुड़की ने बच्चों। इब्राहिम रईसी किस देश के राष्ट्रपति बने हैं हाल ही में? तो इब्राहिम रईसी बने हैं बच्चों किसके? ईरान के। किसके? इब्राहिम रईसी बने हैं ईरान के राष्ट्रपति। मोटो जीपी इंडिया के लिए कंपनी ने, मोटो जीपी इंडिया के लिए कंपनी ने किस अभिनेता को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो भारत में मोटो जीपी के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो है जॉन अब्राहम। कौन है बच्चों? जॉन अब्राहम। अगर बात करें अजय देवगन किसके हैं तो आरोग्य सेतु सुना होगा ना आपने, आरोग्य सेतु जो ऐप है उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है बच्चों? अजय देवगन है, ठीक है। चलो अगला सवाल रहेगा, विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। शांति काल का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार भारत में अशोक चक्र है। युद्ध के टाइम का, लड़ाई के वक्त का परमवीर चक्र है बच्चों, ये किसको दिया गया? बाबू राम जी को दिया गया, मरणोपरांत दिया गया। शांति काल का ये जम्मू कश्मीर में पुलिस में एएसआई थे। नवरोज उत्सव का संबंध पारसियों से है, किससे? पारसियों से बच्चों, ठीक है। पारसियों की नव वर्ष। कोंकण युद्ध अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच में, इंद्र भारत और किसके बच्चों? रूस के बीच में। ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहां बनेगी? मेजर ध्यानचंद के नाम से पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है बच्चों, वो कहां बनेगी? मेरठ में बनेगी। मेजर ध्यानचंद के नाम से स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी मेरठ में। देश का पहला स्मॉग टावर, यानी जो धुएं को आसपास के को सोख लेगा बच्चों, ठीक है, जो क्या करेगा? धुएं को आसपास के को सौंप लेगा बच्चों, दिल्ली, ठीक है। देश का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क कहां पे? उत्तराखंड में। और बच्चों वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 यानी किस देश के लिए लोग ज्यादा चाहते हैं, किस देश में चीजें जो है ना ज्यादा मैन्युफैक्चर कराना चाहते हैं, जहां चीजों के निर्माण करवाने की ज्यादा मांग हो, ठीक है। तो वो पहले नंबर पे कौन था? पहले नंबर पे चीन और दूसरे नंबर पे भारत आ गया। उसमें कहां? दूसरे नंबर पे भारत आ गया है, ठीक है। अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। यानी अब जो कंपनियां हैं वो भारत में ज्यादा चाहती हैं निर्माण चीजों का, जो अपने उत्पाद हैं उनका निर्माण भारत में वो ज्यादा चाहती हैं, ठीक है। तो वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? दूसरा है, ठीक है, जहां पर निर्माण की सबसे ज्यादा मांग हो उनको ये दिया जाता है, ठीक है। चलो तो ये हो गया बच्चों ध्यानचंद यूनिवर्सिटी मेरठ, पहला स्मॉग टावर दिल्ली में, देश का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क उत्तराखंड में, और वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का स्थान है दूसरा। बच्चों हाल ही में भारत के सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदल के क्या कर दिया है? तो इसका कर दिया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। 29 अगस्त को ये दिए जाते हैं और 29 अगस्त को खेल दिवस किसके जन्मदिन पे मनाया जाता है? खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पे ही बच्चों मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा, कौन जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक बन गई? पहली महिला director zoological survey of India, यानी कि भारतीय प्राणी विज्ञान जो है उसकी पहली महिला जो है बनी है कौन निदेशक? वो बनी है धृति बनर्जी, है ना, धृति बनर्जी बन गई है, ठीक है बच्चों। और माधवी पुरी बुच बन गई है सेबी की, कहां की? सेबी की पहली बन गई है, ठीक है। सोमा मंडल किसकी है? सेल की पहली महिला अध्यक्ष। सोमा मंडल सेल की पहली महिला अध्यक्ष है बच्चों। और हिमा कोहली चीफ जस्टिस बनी थी कौन से की? तेलंगाना की। तेलंगाना की पहली महिला चीफ जस्टिस हिमा कोहली बच्चों, ठीक है, तेलंगाना की। भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर का नाम क्या है? पहला ऐसा जहाज जो स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर, यानी जिसपे एयरक्राफ्ट उतर सकते हैं, वहां से लैंडिंग कर सकते हैं, वहां से टेक ऑफ कर सकते हैं, तो पहला बनने वाला है आईएनएस विक्रांत, ठीक है। आईएनएस विक्रांत जो है बच्चों वो पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर रहेगा किसका? भारत का बच्चों, ठीक है, आईएनएस विक्रांत। उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी ट्रेन षड्यंत्र, काकोरी ट्रेन कॉन्स्पिरेसी जो नाम दिया गया था उसका नाम बदल के कर दिया क्या बच्चों? नाम कर दिया Kakori train action, Kakori train action. क्योंकि षड्यंत्र तो देखो हमने अपने देश को आजाद कराने के लिए वो जो है काकोरी में ट्रेन लूटी। क्यों लूटी? जिससे उस पैसे से हम हथियार खरीद सके और जो ब्रिटिश जो लोग हैं उनके खिलाफ, जो ब्रिटिश के ब्रिटिश जो हैं जो अत्याचार इंडिया पे उस टाइम कर रहे थे, जो इंडिया के पैसे को लेके जा रहे थे कहां पे, इंग्लैंड में, उनसे हम अपना क्या कर सकें, उनसे हम अपने देश को आजाद करा सकें। तो ये षड्यंत्र तो अंग्रेजों की नजर में हो सकता है, हमारी नजर में थोड़ी हो सकता है बच्चों। हमारी नजर में तो क्या है, हमने उनके खिलाफ एक्शन लिया। क्या लिया? उनके खिलाफ हमने एक्शन लिया। तो काकोरी ट्रेन एक्शन बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, आपको याद रखना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने कर दिया है। चलो बच्चों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश की नौसेनाओं ने अबू धाबी के तट पर जायद तलवार 2021 अभ्यास किया बच्चों? जायद तलवार अबू धाबी के तट पे अगर करेंगे तो किस देश के साथ करेंगे? अबू धाबी जो है कहां पे बच्चों? यूएई, ठीक है, यूएई। यूएई को आप जानते हो, इन्होंने पहली बार इजराइल में अपना दूतावास खोल दिया है, ठीक है। इजराइल, इजराइल में अपना दूतावास खोलने वाला कौन सा देश है पहला, कौन सा पहला अरब कंट्री है? वो है बच्चों यूएई। अगर बात करें, इनका एक मंगल मिशन था, मंगल मिशन, वो होप नाम का, और ये कामयाब रहा बच्चों, ठीक है। मंगल मिशन जो है किसका है? होप। होप क्या है? एक मंगल मिशन है, किसका है? यूएई का बच्चों, ठीक है। इजराइल ने भी अपना दूतावास कहां खोल दिया? इजराइल ने भी अपना दूतावास बदले में कहां खोल दिया? यूएई में खोल दिया। पहली बार इजराइल के प्रधानमंत्री जो नफ्ताली बेनेट हैं, पहली बार इजराइल, इजराइल के किसी प्रधानमंत्री ने किस देश की यात्रा की? यूएई की यात्रा की। पहली बार इजराइल के राष्ट्रपति ने किस देश की, किस अरब देश की यात्रा की? तो वो भी बच्चों यूएई की की। पांच छह चीज याद रखनी है। और यहाँ की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री नोरा अलमतरोशी, कौन बच्चों? नोरा अलमतरोशी बनी है, ठीक है। वर्ल्ड कप कहां पे हुआ था? वर्ल्ड कप कहां हुआ बच्चों? टी ट्वेंटी का, टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप कहां हुआ जल्दी बताओ। टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप कहां हुआ? वो भी यूएई में हुआ। कहां हुआ? वो भी यूएई में हुआ। Under nineteen, under nineteen Asia cup, under nineteen Asia cup भी कहां हुआ? वो भी यूएई में हुआ। इसे किसने जीता टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप को? ऑस्ट्रेलिया ने जीता था बच्चों, ठीक है। और ये जो अंडर 19 एशिया कप है ये किसने जीता था? भारत ने जीता था। ये किसने जीता था बच्चों? भारत ने इसे जीता था, ठीक है, याद रहेगा। चलो, ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहां बनेगी? मेरठ में बनेगी। देश का पहला स्मॉग टावर कहां लगाया गया? दिल्ली में बच्चों। सबसे ऊंचा हर्बल पार्क उत्तराखंड का। और वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में पहला स्थान चीन का, दूसरा भारत का। पहला स्थान चीन का, दूसरा बच्चों भारत का, ठीक है, याद रहेगा। ऑपरेशन देवी शक्ति अभियान जो अफगानिस्तान में जब बच्चों तालिबान जो है सत्ता ले रहा था, जब सत्ता हासिल कर रहा था तालिबान अफगानिस्तान में, तो हमने अपने नागरिकों को सुरक्षित वहां से निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति अभियान चलाया था। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को। किनका जन्मदिन होता है बच्चों? जो मेजर ध्यानचंद है उनका जन्मदिन होता है। दुनिया का सबसे ऊंचा मूवी थिएटर कहां शुरू हुआ है? तो वो हुआ है लद्दाख में। कहां पे बच्चों? सबसे ऊंचा हर्बल पार्क उत्तराखंड में, सबसे ऊंचा मूवी थिएटर बच्चों लद्दाख में। कहां पे? लद्दाख में। टोक्यो ओलंपिक में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा बच्चों? अमेरिका पहले स्थान पर रहा, ठीक है। चीन जो है दूसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। अमेरिका पहले स्थान पे उनतालीस स्वर्ण पदकों के साथ। और बच्चों अड़तीस थे चीन के। मैंने आपको पहले भी बताया था जब स्थान दिया जाता है ना तो ना तो कुल पदक देखे जाते हैं और ना ही ब्रॉन्ज मेडल कांस्य पदक देखे जाते हैं, तब केवल एक पदक देखा जाता है और वो पदक होता है स्वर्ण। तो जिसके सबसे ज्यादा स्वर्ण है पहले नंबर पे अमेरिका, दूसरे नंबर पे चीन, फिर जापान, फिर ब्रिटेन और फिर रूस। जापान ब्रिटेन रूस, फिर जापान ब्रिटेन रूस, फिर जापान ब्रिटेन रूस। यानी पहले तीन तो याद ही रखो। पहले तीन कौन कौन से हैं बच्चों? पहले नंबर पे अमेरिका, दूसरे पे चीन, तीसरे पे जापान। भारत का स्थान अड़तालीसवां था, ठीक है, अड़तालीसवां। किस राज्य ने सबसे पहले शैक्षणिक संस्थानों को वर्ष 2021-22 से नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 में आई, कब आई बच्चों? 2020 में जो आई <coughs> नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसे लागू <coughs> उसे लागू करने का क्या किया? उसे लागू करने का क्या किया बच्चों? आदेश जारी किया, ठीक है, उसे लागू करने का आदेश जारी किया। किसने किया जल्दी बताओ? कर्नाटक ने, बिल्कुल ठीक है। किसने किया है बच्चों? कर्नाटक ने किया है, ठीक है। पहला राज्य जिसने नई शिक्षा नीति लागू की है बच्चों। 10 अगस्त को आज तक कितनी शिक्षा नीति आई है जरा बताना, आज तक कुल मिलाकर कितनी शिक्षा नीति आई है? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, आज तक कुल मिलाकर कितनी शिक्षा नीति आई है? तीन। बहुत बढ़िया बच्चों, तीन शिक्षा नीति आज तक आई है, ठीक है, बहुत ही अच्छे। 10 अगस्त को उज्ज्वला टू योजना शुरू हुई। उज्ज्वला टू, अगर बात करें हम उज्ज्वला की, अगर बात करें बच्चों उज्ज्वला की, तो उज्ज्वला कब शुरू हुई थी? क्या 2016 में शुरू हुई थी? जल्दी बताओ उज्ज्वला कब शुरू हुई थी? एक मई, एक मई को शुरू हुई थी क्या? एक मई 2016 को। क्या एक मई 2016 को शुरू हुई थी उज्ज्वला? बिल्कुल एक मई 2016 को ही शुरू हुई थी उज्ज्वला बच्चों। उज्ज्वला टू शुरू हुई है अब, कौन सी? उज्ज्वला टू शुरू हुई है। कब से शुरू हुई? पिछले साल 2021 से, और वो महोबा से शुरू हुई। ये बलिया से शुरू हुई थी। ये कब कहां से शुरू हुई थी बच्चों? बलिया से शुरू हुई थी। उज्ज्वला टू शुरू हुई है महोबा से, उत्तर प्रदेश के महोबा। यानी उज्ज्वला वन भी उज्ज्वला टू भी उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर भी बन गया ये। उज्ज्वला वन की शुरुआत यानी उज्ज्वला जो है केवल उसकी शुरुआत कहां से हुई? बलिया उत्तर प्रदेश से एक मई 2016 को। और दूसरा चरण शुरू हुआ है कहां से? ये महोबा, कहां से बच्चों? महोबा उत्तर प्रदेश से। और उज्ज्वला दिवस मनाया जाएगा एक को, एक जो मई है अब उसको उज्ज्वला दिवस मनाया जाएगा, ठीक है, एक मई को उज्ज्वला दिवस मनाया जाएगा हर बार, ठीक है। चलो, दिल्ली की पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला, दिल्ली की पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला कहां पे? जल्दी बताओ, दिल्ली की पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला।
वो रोहिणी में बच्चों, कहां पे? रोहिणी में, ठीक है। चलो वो रोहिणी में। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2021 के अनुसार सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में की जाएगी? अब आपको पता है बच्चों कि 2019 में 1 अक्टूबर से जो पहले जम्मू कश्मीर हुआ करता था उसको कर दिया दो जगह, जम्मू और कश्मीर की यूटी और उधर लद्दाख की यूटी, ठीक है, उधर लद्दाख की यूटी दो जगह कर दिया बच्चों, ठीक है, क्योंकि लद्दाख का जो है ना एरिया ऐसा था जहां पे जो भी पैसा जम्मू कश्मीर का मिलता था वो वहां नहीं पहुंच पाता था, है ना। सरकार का कहना था कि यहां तक योजनाएं पहुंच ही नहीं पाती, तो उस क्षेत्र के विकास के लिए भी पिछले साल के बजट में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाने का निर्णय लिया गया। और वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी किस नाम से बन रही है? सिंधु नाम से बच्चों। वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी किस नाम से बन रही है? सिंधु नाम से बन रही है बच्चों, ठीक है। और लद्दाख में ये पहली यूनिवर्सिटी है जो नाम से बनेगी, किससे? ये पहली यूनिवर्सिटी है जो किसी नदी के नाम से बच्चों बन रही है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन रहेगा, किस राज्य सरकार ने हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया को राज्य के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया? किस राज्य सरकार ने बनाया बच्चों? तो ये बनाया है किसने? उत्तराखंड की है वंदना कटारिया। तो वंदना कटारिया जो है उनको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया किसने? उत्तराखंड की सरकार ने। जैसे अवनी लेखरा को बनाया था राजस्थान की सरकार ने। किसने बच्चों? राजस्थान की सरकार ने अवनी लेखरा को। ऑस्ट्रेलिया का कौन सा गेंदबाज टी ट्वेंटी में अपने डेब्यू मैच में, डेब्यू का मतलब है पहला ही मैच जब कोई खेलता है, ठीक है, उसमें हैट्रिक लेने वाला दुनिया का पहला गेंदबाज बन गया। जो टी ट्वेंटी मैच होते हैं बच्चों, टी ट्वेंटी का मतलब है हर टीम जो है 20 ओवर खेलेगी, पहली टीम भी 20 ओवर खेलेगी, है ना, टीम वन और टीम टू भी 20 ओवर खेलेगी, अगर उससे पहले आउट नहीं हो जाती है तो, ठीक है, और जिसके ज्यादा रन होंगे वो जीत जाएगा, ठीक है। जो वनडे मैच होता है उसमें दोनों टीमें 50-50 ओवर मैच खेलती हैं। ओवर क्या होता है? जब छह गेंद फेंक दी जाती है बच्चों, वहां लगातार एक जो बॉलर है छह गेंद फेंक सकता है। उन छह गेंदों को जब वो फेंक देता है ना, तो छह गेंदों का एक ओवर बन जाता है। यानी बीस, बीस ओवर अगर हैं और एक ओवर में छह गेंद है तो 120 गेंद एक टीम को खेलने का मौका मिलता है। वनडे में 50 ओवर है तो यानी कि पांच छह तीस, यानी कितने हो गए बच्चों? 300 गेंद। कितनी? 300 गेंद जो है खेलने का मौका मिलेगा। तो ये बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, कई बच्चे ऐसे हैं जिन्हें क्रिकेट की ज्यादा जानकारी होती नहीं है, जैसे खासतौर पर लड़कियां जो है क्रिकेट में कम, कम इंटरेस्ट लेती हैं, तो उन्हें पता होना चाहिए ओवर क्या होता है, है ना, टी ट्वेंटी क्या होता है, वनडे क्या होता है बच्चों। तो ये है कौन, जल्दी बताओ कौन है? नाथन एलिस। कौन है बच्चों? नाथन एलिस हैं जो टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू पर ही जिन्होंने हैट्रिक ले ली, ठीक है, हैट्रिक बच्चों ले ली। भारतीय टायर उद्योग की प्रमुख और ट्रक बस रेडियल सेगमेंट में मार्केट लीडर जो है, यानी सीधे सीधे JK tyre, JK tyre and industries limited एक कंपनी है बच्चों। JK tyre and industries limited क्या है, एक कंपनी है जिसने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको नियुक्त किया है? ब्रांड एम्बेसडर नारायण कार्तिकेयन को किया है बच्चों। किसको? नारायण कार्तिकेयन को। किसको बच्चों? नारायण कार्तिकेयन को। नारायण कार्तिकेयन कौन है? भारत के एकमात्र फॉर्मूला वन ड्राइवर है ना। जैसे आपको पता है मैक्स वर्स्टापेन, जैसे मैक्स वर्स्टापेन है, जैसे कौन है मर्सिडीज के लुइस हैमिल्टन है, ऐसे ही ये भी हिस्सा लेते थे, ठीक है। अब नहीं लेते हैं, जब हम तैयारी करते थे तब नारायण कार्तिकेयन रेसों में हिस्सा लिया करते थे बच्चों, ठीक है। हालाँकि क्योंकि हमारे यहाँ इस खेल का ज़्यादा क्या है, क्रेज नहीं है, इसलिए इनका नंबर हमेशा पीछे ही आता था, कभी मतलब अट्ठारहवां कभी बीसवां, जितने होते हैं टोटल उनमें लास्ट में ही लगभग, लेकिन वो हिस्सा लेते थे। फिर भी ना इतने बड़े इंटरनेशनल लेवल में जहां बीस लोग ही केवल हिस्सा ले रहे हो, वहां हिस्सा लेना ही अपने आप में बड़ी बात है बच्चों, ठीक है। चलो, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो युवा दिवस बच्चों जल्दी बताओ कब मनाया जाता है? बारह अगस्त को। क्यों? क्योंकि उस दिन जो है स्वामी विवेकानंद जी का क्या है, हाँ अंतर्राष्ट्रीय वाला है, पर बच्चों ये तो ये है अंतर्राष्ट्रीय वाला, राष्ट्रीय वाला नहीं है, राष्ट्रीय वाला नहीं है, है ना। राष्ट्रीय कब मनाया जाता है? जिस दिन स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे है, ठीक है, उस दिन अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को। कब? बारह अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बच्चों, ठीक है। इंग्लैंड का निम्न में से कौन सा बॉलर टेस्ट क्रिकेट में पैंतीस हजार गेंद फेंकने वाला दुनिया का पहला तेज गेंदबाज और ओवरऑल चौथा बॉलर बन गया है? टेस्ट मैच का मतलब, अब टेस्ट मैच का मतलब भी समझ लो, है ना। टेस्ट मैच में पांच दिन का होता है। कब? पांच दिन का। रोजाना नब्बे नब्बे ओवर खेले जाते हैं। कितने? नब्बे नब्बे ओवर, यानी चार सौ पचास ओवर खेले जाते हैं। और मैक्सिमम कितनी गेंदें खेली जाएंगी? चार सौ पचास में आप छह की गुणा कर लेना, है ना, यानी सत्ताईस सौ गेंद। कितनी बच्चों? सत्ताईस सौ गेंद फेंकी जा सकती है। हर टीम को दो बार खेलने का मौका मिलता है। कितने बार? दो बार हर टीम को खेलने का मौका मिलता है, वो होता है टेस्ट, ठीक है। तो ये जो है बच्चों टेस्ट क्रिकेट में पैंतीस हजार गेंद, देखो जो स्पिनर होता है, स्पिनर का मतलब जो धीमे गेंद फेंकता है वो तो कितनी भी फेंक सकता है, है ना, उसके लिए तो कोई ज्यादा लिमिट है नहीं। लेकिन जो फास्ट है वो तो थक जाएगा ना जल्दी, वो ऐसा थोड़ी है वो इतना मतलब फेंक ही नहीं पाएगा गेंद। तो इसकी ये जो उपलब्धि इनकी इसलिए ज्यादा बड़ी हो गई है कि पहले नंबर के हैं फास्ट बॉलर, कोई भी इतनी गेंद फेंक ही नहीं पाया। और इनका नाम है जेम्स एंडरसन। क्या नाम है बच्चों? James Anderson. उनसे ज्यादा बस तीन स्पिनरों की गेंद है। एक तो मुथैया मुरलीधरन, कहाँ के? श्रीलंका के थे बच्चों, है ना, श्रीलंका के बहुत महान स्पिनर माने जाते हैं, ठीक है। एक अनिल कुंबले और एक शेन वार्न, इन तीनों की गेंद सबसे <coughs> बस इनसे ज्यादा है, लेकिन तीनों ही स्पिनर हैं। क्या है? तीनों ही स्पिनर हैं। अभी हाल ही में निधन भी हो गया था शेन वार्न का, तो क्या हो गया था बच्चों?
निधन यानी डेथ भी हो गई थी। ऑपरेशन देवी शक्ति जो अफगानिस्तान से हम अपने भारतीयों को वापस लाए वो था बच्चों। ऑपरेशन गंगा जो यूक्रेन से हम अपने देशवासियों को वापस लाए वो था बच्चों। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। दुनिया का सबसे ऊंचा मूवी थिएटर कहां पे बच्चों? लद्दाख में खोला गया। किस देश के विक्टर एक्सेल्सन ने टोक्यो ओलंपिक के बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता? बैडमिंटन में बच्चों, जैसे अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने टेनिस में जीता, जैसे बच्चों बेलिंडा बेंचिच ने भी टेनिस में जीता महिलाओं की कैटेगरी में। विक्टर एक्सेल्सन ने जो है ये कहां के हैं जिन्होंने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता था बच्चों, ये कहां के हैं जल्दी बताओ? डेनमार्क के बच्चों। कहां के? डेनमार्क के, ठीक है। चलो ये है डेनमार्क के। और महिला एकल जीता था चेन you Fei ने। किसने? चेन यू फेई ने जीता था, ठीक है। महिला एकल चीन की चेन यू फेई ने जीता था बच्चों, ठीक है। चलो, प्रधानमंत्री ने डिजिटल भुगतान के लिए कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस इंस्ट्रूमेंट लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? देखो बच्चों, डिजिटल भुगतान के लिए असलियत में क्या होता है कि बहुत सारी जो योजनाएं चलती है ना, जैसे आयुष्मान भारती मान लो या कोई और योजना, तो वो सब की सब क्या होता है, उसमें खाते में पैसा आता है, ठीक है, खाते में पैसा। लेकिन किसी आदमी के पास खाता ही ना हो तो क्या उसे उस योजना का लाभ ही नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। उसके पास एक वाउचर आएगा, उसके पास एक वाउचर आएगा। अगर उसके पास स्मार्टफोन है तो वाउचर दूसरे तरीके का होगा, अगर बेसिक फोन है तो दूसरे तरीके का होगा। वो उस वाउचर को दिखाएगा। मान लो किसी ने इलाज करवाया डेढ़ लाख रुपए का, है ना, कहीं डेढ़ लाख रुपए का, और वो किसी भी सरकारी स्कीम के तहत क्या है, सरकारी स्कीम के तहत वो डेढ़ लाख रुपए उसे सरकार से मिलना है, तो उसके खाते में तो पैसे आ नहीं सकते, उसे एक वाउचर दिया जाएगा और उस वाउचर को वो वहां दिखाएगा, वो सीधे उस अस्पताल के खाते में क्रेडिट हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। चलो, तो यह है ई रूपी, क्या नाम है इसका? <laughs> ई रूपी इस वाउचर का बच्चों नाम है, ठीक है। चलो, बैंक की भी जरूरत नहीं है इसमें, उसे विकसित किया है एनपीसीआई ने, National Payments Corporation of India ने इसे विकसित किया है बच्चों। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने दलित बंधु योजना शुरू की है बच्चों? ये की है किसने? तेलंगाना ने। और दलित परिवारों को 10 लाख रुपए की मदद दी जाएगी। दलित बंधु के तहत दलित परिवारों को 10 लाख रुपए की मदद दी जाएगी बच्चों। कौन सी राज्य सरकार ने अगले 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम को संरक्षण देने की घोषणा की है? 2018 से ही भारतीय हॉकी टीम को स्पॉन्सर कर रही है उड़ीसा की टीम। कौन? उड़ीसा की सरकार बच्चों। उड़ीसा की नवीन पटनायक कौन है वहां के बच्चों? नवीन पटनायक वहां के मुख्यमंत्री हैं। तो उन्होंने बच्चों अगले 10 साल तक के लिए, यानी हॉकी पे कोई पैसा लगाए ना लगाए, उन्होंने कहा है हम लगाएंगे, ठीक है, उन्होंने कहा है हम लगाएंगे। एक बहुत ही साइलेंट से मुख्यमंत्री हैं वो, है ना, आपने देखा होगा ज्यादा बोलते नहीं है, है ना, बहुत ज्यादा बोलते नहीं है। अब कोविड जब हुआ था ना, तो उड़ीसा ने सबसे ज्यादा ऑक्सीजन, सबसे ज्यादा ऑक्सीजन जो है पूरे देश में पहुंचाई थी, ठीक है, लेकिन हल्ला नहीं मचाया कि भाई मैंने ये कर दिया, ठीक है। तो मतलब वो शांत रह के और काम करने वाले हैं। जैसे आपको मंत्रियों में एक मिल जाएंगे नितिन गडकरी। नितिन गडकरी बहुत ज्यादा वो आपको दिखेंगे नहीं बोलते हुए कुछ किसी के बारे में, लेकिन उनके मंत्रालय का काम लगभग सबसे ऊपर रहता है बच्चों, ठीक है। तो ऐसे ही कौन है? नवीन पटनायक हैं। चलो बच्चों, तो हाल ही में किसने पीएम दक्ष पोर्टल एवं मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो पीएम दक्ष पोर्टल और ये की है डॉक्टर वीरेंद्र सिंह ने। किसने बच्चों? डॉक्टर वीरेंद्र सिंह किसके हैं? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं बच्चों, है ना? किसके लिए किया ये? पिछड़े वर्गों के लिए, अनुसूचित जातियों के लिए, सफ़ाई सफ़ाई कर्मचारियों के लिए। तो कौशल विकास यानी इन लोगों को, स्पेशली इन लोगों को दक्ष बनाना है। दक्ष का मतलब इनका कौशल विकसित करना है, स्किल डेवलपमेंट इनके अंदर करना है बच्चों, ठीक है? तो डॉक्टर वीरेंद्र सिंह है हमारे जो मंत्री कौन से? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री। टोक्यो ओलंपिक में किस देश की पुरुष फुटबॉल टीम ने स्वर्ण पदक जीता? किस देश की पुरुष फुटबॉल टीम ने? तो कुछ दो तीन पदक देख लो बच्चों। कोपा कप जीता था किसने? अर्जेंटीना ने, है ना? कोपा कप जो है अर्जेंटीना ने जीता था। अगर पूछा जाए आपसे यूरो कप, तो यूरो कप किसने जीता था बच्चों? यूरो कप किसने जीता था? जल्दी बताओ। यूरो कप जीता था किसने? जल्दी बताओ कमेंट करके। इटली ने, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए 2018 का वर्ल्ड कप किसने जीता था? फीफा का 2018 का वर्ल्ड कप, तो वो जीता था किसने? फ्रांस ने बच्चों। किसने जीता था? फ्रांस ने जीता था। अब टोक्यो ओलंपिक में पदक जीता है किसने? ब्राजील ने। किसने बच्चों? ब्राजील ने जीता टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक, ठीक है, स्पेन को हराया था। भारतीय वायुसेना ने निम्न में से किस जगह दुनिया का सबसे ऊँचा mobile air traffic control tower, देखो बच्चों mobile air traffic control tower, control tower जानते हो आप? जो एटीसी जिसे बोलते हैं, एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल टावर किसको बोलते हैं कि भाई जो ये जहाज़ वगैरह जाते हैं ना, तो इनको रास्ता कौन बताता है, है ना? अगर एक ही रास्ते पे आगे पीछे आ रहे हो तो इतनी जल्दी मुड़ते भी नहीं है, तो उनको जो रास्ता बताते हैं कि आपको कितने डिग्री पे चलना है, वो सब एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल एक टावर होता है, जैसे दिल्ली में भी है, आईजीआई एयरपोर्ट पे है बच्चों दिल्ली में भी। तो वो लोग जो हैं बताते हैं जैसे आ, कि भाई कहाँ से जाना है, कितना आपको मोड़ना है, आपके सामने बिल्कुल जहाज़ आ रहा है, थोड़ा नीचाई पे कर लो, थोड़ा ऊंचाई पे कर लो, तो ये सब चीज बताने का काम रहता है एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल टावर का बच्चों, ठीक है। तो इन्होंने भारत ने बनाया है सबसे ऊँचा, भारतीय सेना ने कहाँ पे बच्चों? लद्दाख में। कहाँ पे? लद्दाख में बनाया है, ठीक है। सबसे ऊँचा मूवी थिएटर भी कहाँ पे? लद्दाख में। सबसे ऊँचा हर्बल पार्क कहाँ पे? उत्तराखंड में। हर्बल पार्क बच्चों कहाँ पे? उत्तराखंड में। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ की समिति के अनुसार देश में हर साल किस तारीख को जेवलिन थ्रो डे मनाया जाएगा, भाला फेंक दिवस मनाया जाएगा? तो ये तो क्वेश्चन अब आपके लिए बड़ा पुराना हो गया बच्चों, ठीक है। सात अगस्त को मनाया जाएगा क्योंकि इसी दिन नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता था। किस खिलाड़ी ने अनिल कुंबले के 619 टेस्ट विकेटों की संख्या को पीछे छोड़ते हुए टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज ये बन गए, ठीक है। तीसरे बच्चों देखो सबसे ज़्यादा विकेट जो है तीन लोगों के थे, किसके थे? अनिल कुंबले, मुथैया मुरलीधरन और शेन वार्न, इनके सबसे ज़्यादा थे टेस्ट मैच में विकेट बच्चों, ठीक है। लेकिन अब अनिल कुंबले को पीछे छोड़ दिया किसने? जेम्स एंडरसन ने, है ना। जेम्स एंडरसन ने, ये वही हैं जिनके सबसे ज़्यादा गेंद जिन्होंने फेंकी है, किसमें? सबसे ज़्यादा गेंद टेस्ट क्रिकेट में as a fast bowler, as a fast bowler James Anderson ने ही बच्चों फेंकी है बच्चों, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर टेस्ट मैचों में विकेट देखे जाएं तो मुरलीधरन के हैं, दूसरे नंबर पे शेन वार्न, ठीक है। हाल ही में डेथ इनमें से किसकी हो गई थी? शेन वार्न की हो गई थी, जो मृत मिले थे अपने घर पे बच्चों, ठीक है। चलो, भारत और किस देश ने अल मोहद अल हिंदी, <coughs> अल मोहद अल हिंदी 2021 नामक अपना पहला नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया है? जल्दी बताओ बच्चों, कौन से देश ने? जैसे आपने बताया था कोंकण भारत और ब्रिटेन ने। इंद्र आपने बताया था किस किस के बीच में बच्चों? इंद्र बताया था आपने भारत और रूस के बीच में। जायद तलवार बताया था यूएई, भारत और यूएई के बीच में जायद तलवार बताया था, ठीक है। और अब यह है अल मोहद अल हिंदी, ये किस किस के बीच में? भारत और सऊदी अरब, ठीक है, भारत और सऊदी अरब के बीच में। मध्य प्रदेश के किस शहर को भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है? वाटर प्लस <coughs> शहर का मतलब है कि जो जो खराब पानी भी होता है ना, उसको ऐसे ही नहीं है, जो खराब पानी है उसको ऐसे ही नहीं है किसी वजह से जो खराब हुआ कि किसी नदी में नाले में डाल दिया जाए, पहले उसको ट्रीट किया जाएगा, यानी कि उसमें से जो बेकार जो चीजें हैं उनको अलग किया जाएगा, तब उसे डाला जाएगा कहां पे, किसी नदी नाले में कहीं भी, ठीक है। तो ये जो है कौन सा शहर बन गया है? इंदौर बन गया है बच्चों, इंदौर बन गया है, ठीक है। वो दो चीजें करता है, वाटर प्लस का खिताब किसको दिया जाता है? एक तो गंदी चीजों को ट्रीट करके पर्यावरण में फेंकते हैं, ठीक है, ऐसा ही नहीं है गंदा है तो इसे ऐसे ही पर्यावरण में उड़ा दो, उसे ट्रीट करेंगे यानी उसकी गंदगी को खत्म किया जाएगा बच्चों, ठीक है। और ट्रीटेड वाटर का फिर से उपयोग किया जाता है, यानी कि जो पानी है, जो ट्रीटेड वाटर जिसका जितना यूज कर सकते हो, जैसे कोई खराब पानी है तो उसे पीने में तो आप यूज नहीं कर सकते दोबारा, लेकिन ऐसा है ना, मान लो सीवर का ही पानी हो गया, उसे आप पीने में तो यूज नहीं कर सकते, लेकिन किसी बगीचे में पेड़ों को पानी देने में तो यूज किया जा सकता है ना, तो उसकी जो गंदगी है उसे अलग करके इस तरह का यूज करता है जो शहर, उसे बोलते हैं वाटर प्लस शहर। तो इंदौर भारत का पहला वाटर प्लस शहर बना था बच्चों। एयर इंडिया की कौन सी पायलट को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया? एयर इंडिया की एक पायलट थी, उनको संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता यानी विमेन स्पोक्स पर्सन के तौर पर नियुक्त किया गया। उनका नाम था बच्चों कैप्टन जोया अग्रवाल। क्या नाम था? Captain Zoya Agarwal. Himalayan film festival पहला, इसका आयोजन कहां किया गया? भारत का पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल, इसका आयोजन बहुत महत्वपूर्ण बच्चों, जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न है केवल वही रखें, एक भी फालतू का नहीं। अभी और छह महीने बाद भी एग्जाम होगा ना, सारे महत्वपूर्ण है ये, अगर और छह महीने बाद भी होगा तो भी ये सारे के सारे महत्वपूर्ण है। तो ये लद्दाख में बच्चों, ठीक है, पहला हिमालयन फेस्टिवल जो है लद्दाख में, ठीक है। सबसे ऊंचा एटीसी कंट्रोल टावर है ना, ATC air traffic control tower सबसे ऊंचा, वो भी लद्दाख में बच्चों। सबसे ऊंचा मूवी थिएटर वो भी लद्दाख में, ठीक है। सबसे ऊंचा मूवी थिएटर भी बच्चों लद्दाख में, ठीक है, याद रहेगा। सबसे ऊंची सड़क बीआरओ बना रहा है कहां पे, वो भी लद्दाख में। सबसे ऊंची सड़क भी बीआरओ कहां पे बना रहा है बच्चों, वो भी लद्दाख में। लद्दाख जो है उसके वो कौन है, जल्दी बताओ, उपराज्यपाल। उपराज्यपाल फिलहाल लद्दाख के कौन है? जैसे मनोज पांडे कहां के हैं बच्चों, मनोज पांडे कहाँ के हैं? जम्मू और कश्मीर के। वैसे ही लद्दाख के कौन है? जल्दी बताना जरा। क्या आर के माथुर हैं? क्या राधा कृष्ण माथुर हैं? इसके पहले भी राधा कृष्ण माथुर थे, अभी भी राधा कृष्ण माथुर हैं। जम्मू कश्मीर के पहले बनाए गए थे जीसी मुर्मू, वो फिर बन गए हमारे कैग, अब वहां के हैं मनोज पांडे बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन रहेगा, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस यानी पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे, यानी पार्टीशन जो देश का हुआ वो हमारे लिए एक क्या है, बुरी घटना है, उसका बुरी घटना है बच्चों, ठीक है। हाँ मनोज सिन्हा बच्चों, मनोज सिन्हा, उनका नाम याद रह गया, जो थल सेना प्रमुख है ना, उनका नाम याद रह गया, मनोज सिन्हा, बिल्कुल ठीक है। ठीक है बच्चों, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह चौदह, चौदह अगस्त को, है ना। चौदह अगस्त को ही तो विभाजन हुआ था हमारा, चौदह अगस्त को ही मनाया जाता है। हाल ही में जस्टिस आयशा मलिक किस देश की पहली महिला न्यायाधीश बनी है बच्चों? पहली महिला न्यायाधीश बनी है जस्टिस आयशा मलिक पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला, यानी सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान में इससे पहले कोई भी जज नहीं बनी थी। जैसे हमारे यहाँ फातिमा बीबी बनी थी, वैसे ही वहां आयशा मलिक बनी है बच्चों, ठीक है। पंद्रह अगस्त 2021 को कितने लाख करोड़ रुपए की प्रधानमंत्री गति शक्ति पहल की घोषणा प्रधानमंत्री ने की? तो 100 लाख करोड़ की। गति शक्ति यानी जो ढांचा है, जो भारत का ढांचा है उसे सुधारा जाएगा। तो एक कितना बच्चों, 100 लाख करोड़ रुपए की योजना है पीएम गति शक्ति बच्चों। राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना जो है बच्चों वो कहाँ की है? छत्तीसगढ़ की है। इसमें क्या किया जाएगा? छह छह हजार रुपए उन लोगों को दिए जाएंगे, जैसे किसान सम्मान योजना है ना, वैसे ही छह छह हजार उन लोगों को दिए जाएंगे जो कि भूमिहीन है, जिनके पास जमीन है ही नहीं बच्चों। क्या? जिनके पास जमीन है ही नहीं, ठीक है। चलो, जिनके पास जमीन है ही नहीं। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में पहली महिला न्यायाधीश बनी है बच्चों, हाई कोर्ट की नहीं, हाई कोर्ट की नहीं, सुप्रीम कोर्ट की ही बनी है पहली महिला न्यायाधीश। जैसे हमारे यहाँ फातिमा बीबी बनी थी, वैसे ही वहां सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी है? कौन बनी है बच्चों? वो बनी है आयशा मलिक, ठीक है। तो ये जो है राजीव गांधी बच्चों, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना। अब देखो पंजाब में इस टाइम पे आपकी सरकार है, तमिलनाडु में इस टाइम पे अलग है, कर्नाटक में अलग है, तो ये भी ध्यान रखना कि राजीव गांधी के नाम से जो भी बनेगा ना बच्चों, राजीव गांधी के नाम से देखो, जहां मान लो तीन ऑप्शन ऐसे हो जहां बीजेपी की सरकार है, तो बीजेपी की सरकार तो चलाएगी नहीं, तो ये भी थोड़ा थोड़ा कई बार चीजें ऐसी हैं जो ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर के अनुसार भारत नेट कार्यक्रम के तहत भारत के 6 लाख गांव को किस साल तक इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिल जाएगी? यानी भारत के जो 6 लाख गांव हैं उन्हें इंटरनेट से किस साल तक जोड़ दिया जाएगा? मेन सवाल हमारा ये है। तो ये लक्ष्य है बच्चों 2024 तक। कब तक का है? 2024 तक का लक्ष्य है। नेहरू तिब्बत एंड चाइना पुस्तक के लेखक कौन है? अवतार सिंह भसीन है बच्चों। कौन? अवतार सिंह भसीन है, नेहरू तिब्बत और चाइना बच्चों। टोक्यो पैरालंपिक का थीम सॉन्ग क्या था? कर दे कमाल तू। थीम सॉन्ग था कर दे कमाल तू, ये टोक्यो पैरालंपिक का। इसे किस दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी ने लिखा था बच्चों? तो संजीव सिंह थे। कौन? दिव्यांग खिलाड़ी संजीव सिंह, उन्होंने लिखा था कर दे कमाल तू। जो इटली की लग्जरी ब्रांड है बच्चों बलगेरी, इटली की एक जो इटली है, ये जो फ्रांस है, ये बड़ी बड़ी बढ़िया बढ़िया महंगी महंगी चीजें बनाते हैं बच्चों, ठीक है। कोई गुच्ची बनाता है, कोई कुछ बनाता है। तो बलगेरी जो है इटली की लग्जरी ब्रांड है, इसने अपना बच्चों ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर किसको नियुक्त किया है? प्रियंका चोपड़ा को। किसको? प्रियंका चोपड़ा को किया है। अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड, जो रेंजर होते हैं ना, जो कि जंगलों में, जो जंगलों में जो मतलब जो राष्ट्रीय उद्यान टाइप या कुछ ऐसी चीजें होती हैं, तो उनमें जो बच्चों रेंजर एक होते हैं, जैसे आपके यहाँ एक तरह से कह सकते हो कि पुलिस में जो कांस्टेबल है ना, वो सीधे सीधे क्या रहता है आपकी, सीधे सीधे आपकी किस में रहता है बच्चों, आपकी निगरानी में, और उनकी निगरानी में आप रहते हो, यानी कि सीधे सीधे उसे पता है कहां पे क्या घटना हो रही है। तो रेंजर जो है ऐसे ही जंगलों में होते हैं बच्चों, ठीक है। तो एशिया के एकमात्र रेंजर कौन बने हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड मिला है? वो बने हैं महेंद्र गिरी। कौन बने हैं बच्चों? महेंद्र गिरी बच्चों, ठीक है। तो ये है बच्चों हमारा एक जो Rojgar with Ankit ऐप है, एक तो वो डाउनलोड कर लीजिए, आपको वहां पे क्या मिल जाएगा, वहां पे आपको पीडीएफ में वो मिलेगी, पीडीएफ अवेलेबल रहेगी वीडियो के साथ ही, ठीक है। और rwa current affairs के नाम से हमारा क्या है, टेलीग्राम चैनल भी है, जिस पे हम थोड़ा ज्यादा एक्टिव अब होना शुरू करेंगे बच्चों। उस पे क्विज वगैरह भी बहुत बढ़िया सवालों के आएंगे, ठीक है। तो ये दोनों आपको करनी है बच्चों, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं।